हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं लाया हूँ M S Word M S Word 2007 का वीडियो। आज के MS Word video में हम सीखेंगे MS Word में Home Menu का उपयोग करना। Home Menu के सभी ऑप्शन का उपयोग करना मैं इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों। दोस्तों आसान है, इसलिए पूरा पूरा Home Menu एक ही वीडियो में बताने वाला हूं। बस आप थोड़ा ध्यान से देखते जाइए और आसानी से समझ में आता जाएगा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले हमें कुछ लिखना होगा प्रैक्टिस के लिए, तभी हम इन ऑप्शन का उपयोग कर पाएंगे। उसके लिए मैं आपको फॉर्मूला बता देता हूं दोस्तों, जो डेली डेली में प्रैक्टिस करने में दिक्कत नहीं होगी। अब फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला है दोस्तों अपना equal equal R A N D, shift के साथ नाइन प्रेस करना आपको और शिफ्ट के साथ जीरो प्रेस करना, फिर एंटर करना है दोस्तों। एंटर प्रेस करते ही तीन पैराग्राफ आ जाएंगे आपके पास। तो आपको लिखने की ज़रूरत नहीं होगी, ये स्पेशली प्रैक्टिस पर्पज़ के लिए ही MS Word के अंदर ऐड किया गया है। अब MS Word का कोई भी वर्जन हो उसके अंदर आप ये फॉर्मूला यूज कर सकते हो। चलिए अब कट कॉपी पेस्ट तो सभी को आता ही होगा दोस्तों, कट कॉपी पेस्ट। अब एक बार देख लेते हैं। मान लीजिए इतना आपको इतना आपको कट करना है, इतना आपको कट करना है। आप कट पर क्लिक कीजिए तो ये कट हो गया दोस्तों। अब आपको पेस्ट कहाँ करना है, मेरे को यहाँ पे पेस्ट करना है दोस्तों। नीचे लेके आते हैं दोस्तों, यहाँ पे पेस्ट करना है तो कर्सर को यहाँ पे लेके आएंगे। कर्सर को यहाँ पे रखा मैंने और पेस्ट पर क्लिक कर देना है। ये हो गया अपना पेस्ट। अब इसी तरह दोस्तों अपना कॉपी है। अब कॉपी के अंदर क्या होता है दोस्तों, कॉपी का मतलब होता है नकल करना, हिंदी में उसको बोलते हैं नकल करना। अब किसी भी डेटा का डुप्लीकेट बनाने के प्रोसेस को कॉपी कहा जाता है। जैसे यदि आपके कंप्यूटर में कोई वीडियो या आप उसे किसी दूसरे कंप्यूटर में रखना चाहते हो तो उसे कॉपी करना होगा। तो अब दोस्तों मैं आपको कॉपी करके बताता हूँ। अब यहाँ से अपन सेलेक्ट करते हैं और कॉपी पर क्लिक करते हैं। अब ये कॉपी हो गया दोस्तों। तो अब इसको पेस्ट कहाँ करना है, अपने को वहाँ पे कर्सर रखना है। अब यहाँ पे मेरे को पेस्ट करना है इसके जस्ट नीचे, तो यहाँ पे वापस पेस्ट पे जाना अपने को। ये पेस्ट हो गया। ये देखो दोस्तों डुप्लीकेट हो गई। तो अब कट के लिए दोस्तों अपनी शॉर्टकट की कुंजी होती है कंट्रोल प्लस एक्स, और कॉपी के लिए होती है कंट्रोल प्लस सी, और पेस्ट के लिए होती है कंट्रोल प्लस वी। पेस्ट की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल वी. अब पेस्ट का मतलब तो आपको पता ही है दोस्तों, चिपकाना होता है इसका। तो जैसे कट करेंगे तो इसको कहाँ पेस्ट करना है अपने को, कॉपी करेंगे तो कहाँ पे पेस्ट करना है, वो होता है अपने पेस्ट का मतलब। मतलब जो किसी भी यूज़र को कोई भी डेटा कॉपी करके या कट करके किसी दूसरे लोकेशन पे स्टोर करने का काम करता है अपना पेस्ट।
अब बात करते हैं दोस्तों ये फॉर्मेट पेंटर, फॉर्मेट पेंटर के बारे में आपको ये फॉन्ट ऑप्शन, ये ऑप्शन जानने के बाद बताऊंगा दोस्तों, क्योंकि उसके बाद आपको अच्छे तरीके से समझ में आएगा ये फॉर्मेट पेंटर। तो अब स्टार्ट करते हैं। ये तो हो गए दोस्तों अपनी clipboard मेमोरी। अब सेकंड ऑप्शन आता है home tab के अंदर ही फॉन्ट। सेकंड ऑप्शन है अपना फॉन्ट। अब फॉन्ट में देखिए दोस्तों, ये पहला ऑप्शन आ रहा है अपने पास फॉन्ट स्टाइल। फॉन्ट लैंग्वेज अपन चेंज कर सकते हैं इसमें, जैसे कि अपने को यहाँ पे सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे एरो पे जाना है। अब अपने को कौन सी भाषा में रखना है, हिंदी में रखना तो हिंदी में, इंग्लिश में, अलग-अलग प्रकार से अपने पास फॉन्ट स्टाइल है दोस्तों। ये देखो दोस्तों, अब ये तो हो गई दोस्तों अपने फॉन्ट स्टाइल की बात। अब फॉन्ट स्टाइल के शॉर्टकट की की बात है तो इसकी शॉर्टकट की होती है दोस्तों shift plus shift plus F. अब बात करते हैं दोस्तों फॉन्ट साइज। अब फॉन्ट साइज की बात करते हैं तो अपने को सेलेक्ट करना है दोस्तों, टेक्स्ट को पहले सेलेक्ट करना है, उसके बाद अब इसमें सबसे मिनिमम होती है दोस्तों आठ और बहत्तर, इसमें फॉन्ट साइज कर सकते हैं। अब अपने को देखो बीस लेनी है यहाँ पे, बीस फॉन्ट साइज, तो बीस पे क्लिक करेंगे तो ये बीस साइज हो गई। अब देखो दोस्तों अगला आता है अपना ग्रो फॉन्ट। फॉन्ट को अगर बढ़ाना हो तो अपने को, अब दोस्तों इसके अंदर अपने को ये शॉर्टकट की दे रखी है इसमें कंट्रोल प्लस ग्रेटर देन, लेकिन ये शॉर्टकट की गलत है दोस्तों। यहाँ पे कंट्रोल प्लस अपने को प्रेस करना पड़ेगा, control plus shift plus greater than, और लेस देन का मतलब हो गया दोस्तों साइज घटाना। लेस देन में भी यही यूज, यूज होगा, control plus shift plus less than. तो ये तो हो गया दोस्तों अपना ग्रो फॉन्ट और, और ये श्रिंक फॉन्ट। अब बात करते दोस्तों ये एक अगला आ रहा है अपना क्लियर फॉर्मेटिंग। अब ये फॉर्मेटिंग के बारे में आपको थोड़ा सा ये तीन टॉपिक के बाद बताता हूँ मैं, बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन के बाद। अब देखिए दोस्तों, अब बात करते हैं बोल्ड की। बोल्ड का मतलब हो गया अपने को जिस टेक्स्ट को हाईलाइट, टेक्स्ट को मतलब हाईलाइट नहीं बोल सकते आप, डार्क बोल सकते हो। जैसे कि मेरे को ये सेलेक्ट टेक्स्ट है, इसको सेलेक्ट करना है अपने को पहले, ये सेलेक्ट हो गया। अब इसको बोल्ड करना है तो यहाँ पे क्लिक करो बी पे, तो ये हो गया अपना बोल्ड, ये हो गया अपना बोल्ड।
अब बात करते हैं दोस्तों, बोल्ड का मतलब हो गया डार्क। अब वापस इसको अपने पहले वाले फॉर्मेटिंग में लाना है तो दोस्तों वापस यहाँ से हटा दो, सेलेक्ट करके हटाना अपने को। अब अगला आता है अपना इटालिक। अब इटालिक क्या होता है दोस्तों, इटालिक, इटालिक का मतलब होता है जैसे टेक्स्ट को, मतलब इस ऑप्शन के इस्तेमाल से टेक्स्ट, सेलेक्ट टेक्स्ट को मोटा, मतलब सॉरी मोटा क्या, तिरछा दोस्तों। अब जैसे कि इसको अपने को सेलेक्ट टेक्स्ट को तिरछा करना है, यह हो गया तिरछा, सेलेक्ट टेक्स्ट तिरछा हो रहा है, तो ये हो गया इटालिक का मतलब। अब इटालिक की शॉर्टकट की, की बात करें तो इटालिक की शॉर्टकट की होती है control plus I, control plus I और बी की कंट्रोल प्लस बी बोल्ड। अब अगला आता है अपना दोस्तों, अगला ऑप्शन है अंडरलाइन। इस ऑप्शन के इस मतलब इस ऑप्शन का इस्तेमाल सेलेक्ट टेक्स्ट के नीचे लाइन देने के लिए किया जाता है, जिसे अंडरलाइन कहा जाता है। अब जैसे कि अपन ने ये पहला पैराग्राफ सेलेक्ट कर लिया, अब अपने को प्रत्येक लाइन के नीचे अंडरलाइन करना है। ये हो गया दोस्तों अपना अंडरलाइन। और इसकी शॉर्टकट की होती है control plus U, control plus U underline की शॉर्टकट की होती है। अब देखो दोस्तों, मैंने अंडरलाइन भी कर दिया इसमें टेक्स्ट के अंदर, और इटालिक भी कर दिया और बोल्ड भी कर दिया। अब मैंने एक टॉपिक बताया था आपको क्लियर फॉर्मेटिंग में, ये तीन ऑप्शन बताने के बाद बताऊंगा। तो अब देखिए दोस्तों, क्लियर फॉर्मेटिंग का मतलब हो गया जैसे कि अब अपन ने इसमें तीनों फॉर्मेटिंग लगा दी, बोल्ड भी लगा दिया, इटालिक भी लगा दिया और अंडरलाइन भी लगा दिया। अब बात करते हैं दोस्तों, तो इनको वापस, इसका मतलब हो गया क्लियर फॉर्मेटिंग। वापस ये क्लियर फॉर्मेटिंग मतलब जैसे कि डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट है ना अपना, वापस उसी तरह आ जाएगा ये। अब डिफ़ॉल्ट डिफ़ॉल्ट फॉन्ट हो गया अपना इलेवन, ये डिफ़ॉल्ट फॉन्ट है दोस्तों। अब ये तो हो गया दोस्तों क्लियर फॉर्मेटिंग के बाद। अब अगला है अपना ऑप्शन, अगला ऑप्शन है स्ट्राइक थ्रू। स्ट्राइक थ्रू इसका मतलब होता है दोस्तों अपने को इस ऑप्शन का इस्तेमाल मतलब सेलेक्ट टेक्स्ट को बीच से काटने के लिए। अब जैसे कि अपन कोई नोट्स वगैरह पढ़ रहे हैं, अब नोट्स पढ़ रहे हैं तो उसमें कुछ त्रुटि है। अब जैसे कि मैं यहाँ पे इसके अंदर, इस वर्ड के अंदर अपने त्रुटि है तो इसको काटने के लिए स्ट्राइक थ्रू का यूज़ करूँगा। तो अपन जब भी वापस देखें इस पैराग्राफ को तो अपने को वापस मालूम हो जाए कि ये टेक्स्ट में कुछ गलती है अपने। तो ये काम आता है बीच में लाइन के लिए, बीच से काटने के लिए वर्ड को। तो ये तो हो गया स्ट्राइक थ्रू का मतलब दोस्तों। अगला ऑप्शन है दोस्तों अपना सबस्क्रिप्ट। अब सबस्क्रिप्ट का मतलब क्या होता है दोस्तों, इस ऑप्शन का इस्तेमाल टेक्स्ट को बेस लाइन के नीचे स्मॉल लेटर क्रिएट करने के लिए होता है। अब चलिए मैं दोस्तों बताता हूँ आपको इसका इस्तेमाल करके।
अब अपने को साइंस के नोट्स बनाने, तो साइंस के नोट्सों के अंदर दोस्तों काफ़ी फॉर्मूले आते हैं, जैसे कि एच टू एस ओ फोर हो गया, सी ओ टू हो गया, तो वो टू लगाने के लिए नीचे वाला जो बेस, बेस लाइन के नीचे जो स्मॉल लेटर लिखते हैं अपन, जैसे कि अपने को लिखना है H two S O four, H two S O four. तो अब ये तो दोस्तों अपने इक्वल आ रहा है, बराबर में आ रहा है बिल्कुल H two S O four. अब अपने को नीचे कैसे लेके जाना, वो लेके जाना अपने सब स्क्रिप्ट के माध्यम से। अब अपने को पहले क्या करना है, टू को सेलेक्ट करना है। टू को सेलेक्ट कर लिया, टू को सेलेक्ट करने के बाद सब स्क्रिप्ट पे क्लिक करेंगे दोस्तों। अब इसकी शॉर्टकट की भी होती है दोस्तों, वैसे तो इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस इक्वल, और अपने को फोर को भी सिलेक्ट करना है और सब स्क्रिप्ट पे जाना है। ये हो गया अपना दोस्तों H two S O four. अब अगला ऑप्शन है दोस्तों अपना सुपर स्क्रिप्ट। अब सुपर स्क्रिप्ट का मतलब क्या होता है दोस्तों, सुपर स्क्रिप्ट का मतलब होता है इस ऑप्शन का इस्तेमाल मतलब टेक्स्ट के लाइन के ऊपर स्मॉल, मतलब ये नीचे आया था अपने, उसके ऊपर स्मॉल लेटर क्रिएट करने के लिए होता है। जैसे कि अपने पास स्क्वायर हो गया, क्यूब हो गया, क्यूब लिखने के लिए होता है। अब जैसे कि अपने को लिखना है स्क्वायर, एक्स स्क्वायर, टू को सेलेक्ट करना है अपने को और सुपर स्क्रिप्ट पे क्लिक करना है। तो ये हो गया अपना एक्स स्क्वायर। और इसकी शॉर्टकट क्या होती है दोस्तों, control plus shift plus plus, ये सुपर स्क्रिप्ट की शॉर्टकट की होती है। अब दोस्तों बहुत सारे एग्जामों में इनकी शॉर्टकट की पूछी जा चुकी है दोस्तों, सुपर स्क्रिप्ट की और सब स्क्रिप्ट की। तो दोस्तों आपको कंफ्यूज नहीं होना है और इनकी शॉर्टकट की अच्छे तरीके से याद रखनी है, control plus shift plus plus, ये होती है अपनी सुपर स्क्रिप्ट की, और सब स्क्रिप्ट की होती है कंट्रोल प्लस इक्वल। अब अगला ऑप्शन है दोस्तों अपना चेंज केस। अब चेंज केस का मतलब क्या होता है दोस्तों, चेंज केस का मतलब होता है जैसे कि अपने, अपने पास ये पैराग्राफ है, अब इसमें पहला ऑप्शन दिया हुआ है सेंटेंस केस। अब इसका यूज होता है सेंटेंस केस, मतलब जहाँ तक अपना सेंटेंस, जब जहाँ तक फुल स्टॉप नहीं आता दोस्तों, तो अब जैसे कि ये अपने पास पैराग्राफ है, इस पैराग्राफ को सेलेक्ट करते हैं और इसको सेंटेंस केस में करते हैं। तो ये है अब अभी अपने दोस्तों ये पैराग्राफ अभी सेंटेंस केस के अंदर ही है। देखो पहले इसको, इनको पहले हटा दे दोस्तों।
ये देखो सेंटेंस का पहला वर्ड जिसका पहला अक्षर एल अपना बड़ा आ रहा है दोस्तों इसमें। अब बात करते हैं इसमें लोअर केस की। लोअर केस के अंदर अपने सभी स्मॉल होंगे, सभी वर्ड स्मॉल होंगे। और अब बात करते हैं अपर केस, इसमें सभी वर्ड कैपिटल के अंदर होंगे। अब दोस्तों इसका वैसे तो यूज़ क्या है दोस्तों, अगर गलती से अपन को नोट्स बना रहे हैं और उसमें स्मॉल स्मॉल टाइप कर देते हैं तो अपन देखते हैं यार अपन ने नोट्स गलत बना दिए, इसमें तो स्मॉल टाइप हो गए। तो दोस्तों ये चेंज केस के द्वारा आप इनको स्मॉल में या कैपिटल के अंदर या सेंटेंस केस के अंदर इनमें आप चेंज कर सकते हो। तो इसके लिए आपको चेंज केस की आवश्यकता है दोस्तों चेंज करने के लिए। तो अब दोस्तों इसमें एक और है कैपिटलाइज ईच वर्ड। अब कैपिटलाइज ईच वर्ड का मतलब हो गया प्रत्येक प्रत्येक वर्ड का पहला अक्षर, ये देखो एल बड़ा आ रहा है अपने पास, एल ऑफ के अंदर ओ बड़ा आ रहा है, योर के अंदर वाई बड़ा है, डॉक्यूमेंट के अंदर डी बड़ा है। तो दोस्तों इसी प्रकार कैपिटलाइज ईच वर्ड, प्रत्येक वर्ड का पहला अक्षर बड़ा होगा। अब बात करते हैं टॉगल केस। अब टॉगल केस के अंदर क्या होगा दोस्तों, पहला अक्षर, पहला अक्षर होगा अपना स्मॉल में। अब जैसे कि आ रहा है पहला लुक देखो, इसमें पहला वाला स्मॉल आ रहा है, बाकी कैपिटल आ रहे हैं। ऑफ के अंदर देख लो दूसरा अक्षर अपना बड़ा आ रहा है और पहला वाला स्मॉल में आ रहा है। अब ये तो हो गई दोस्तों अपने चेंज केस की बात। अब बात करते हैं दोस्तों टेक्स्ट हाईलाइट कलर। अब टेक्स्ट को हाईलाइट, अब जैसे ये अपन ने सेलेक्ट कर लिया, अब इसको हाईलाइट करना है दोस्तों, तो ये टेक्स्ट को हाईलाइट करने के लिए काम में आता है दोस्तों। इस ऑप्शन का यूज टेक्स्ट को हाईलाइट के लिए किया जाता है। अब बात करते हैं अपनी, अगला है दोस्तों अपना फॉन्ट कलर। अब इसमें जैसे कि यह फॉन्ट अभी अपने पास ब्लैक आ रहा है, तो अब इसको फॉन्ट को कलर चेंज करना है अपने को, तो इसमें जाना है अपने को एरो पे, और ये देखो दोस्तों अलग अलग प्रकार से आप अलग अलग कलर सेलेक्ट करके फॉन्ट कलर चेंज कर सकते हो। अब दोस्तों ये तो हो गई अपनी clipboard और फॉन्ट की बात। अब clipboard के अंदर अपना एक टॉपिक छूट गया था दोस्तों। clipboard के अंदर था अपना फॉर्मेट पेंटर। फॉर्मेट पेंटर अपना एक टॉपिक छूट गया। अब उसका यूज़ बताते हैं दोस्तों, फॉर्मेट पेंटर का यूज़ क्या है। अब देखिए दोस्तों फॉर्मेट पेंटर का यूज़ होता है जैसे कि अपन ने ये वाला टेक्स्ट सेलेक्ट कर, कर लिया और इसको बोल्ड कर दिया, इटालिक कर दिया और अंडरलाइन कर दिया और इसको फॉन्ट कलर दे दिया। अब अपने को क्या करना है दोस्तों, अपने को यही कलर और यही फॉर्मेटिंग अपने को इस पैराग्राफ को देनी है, नीचे वाले पैराग्राफ को देनी है। तो इसके लिए क्या करना है दोस्तों, आपको इसके लिए आपको सेलेक्ट करना पहले जो फॉर्मेटिंग की हुई है उसको सेलेक्ट करना है और फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक करना है और वापस जो नीचे वाला टेक्स्ट है उसको भी सेलेक्ट करके छोड़ना है। ये देखो दोस्तों, ये अपना हो गया फॉर्मेट पेंटर का काम दोस्तों, फॉर्मेटिंग को कॉपी करने के लिए काम में आता है। और इसकी शॉर्टकट की होती है control plus shift plus C, control plus shift plus C इसकी शॉर्टकट की होती है दोस्तों। अब बात करते हैं अगले टॉपिक की, पैराग्राफ की। अब पैराग्राफ क्या होता है दोस्तों, पैराग्राफ होता है अपना पैराग्राफ को सही एडजस्ट करने के लिए। जैसे कि पैराग्राफ अपना अभी ये देखो, ये अभी एडजस्ट नहीं है दोस्तों, पैराग्राफ इक्वल बराबर बराबर में नहीं है। तो अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा, अपने को पैराग्राफ को अच्छी तरीके से जानना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा इसको पैराग्राफ को। अब पहला है अपना ऑप्शन दोस्तों बुलेट। अब इसका मतलब क्या होता है, बुलेट का मतलब दोस्तों अपन नोट्स बना रहे हैं तो उसमें पॉइंट वाइज पॉइंट कुछ टॉपिक लिखते हैं अपन। अब जैसे कि ये अपने पास एंटर प्रेस करते हैं, एक टॉपिक ये हो गया और एक टॉपिक अपना ये हो गया, तो ये तीन लाइनें हो गई दोस्तों, तीन पैराग्राफ हो गए एक तरीके से। अब तीनों को सेलेक्ट करना अपने को, तीनों को सेलेक्ट करना और बुलेट के एरो पे जाना है। अपने को कौन सा बुलेट लगाना है दोस्तों, तो वो आप लगा सकते हो। अपन ने ये ले लिया दोस्तों, तो ये देखो ये बुलेट का काम हो गया अपने पॉइंट वाइज पॉइंट नोट लिखने के लिए, <clears throat> पॉइंट्स वाइज पॉइंट नोट्स नोट्स लिखने के लिए। अब बात करते हैं दोस्तों, अगला है अपना, अगला आता है अपना नंबरिंग। अब नंबरिंग में क्या है दोस्तों, नंबरिंग में अपने को जैसे कि नंबर वाइज काम करना है, नंबर वाइज कुछ अब नोट्स बना रहे उसमें कुछ नंबरिंग देनी है अपने को। अब जैसे कि मैंने नाम लिख दिए, यहाँ पे कुछ नाम ऐड कर रहा हूँ दोस्तों मैं, रवि। अभी अपने थ्री नेम हो गए। अब दोस्तों इनको सेलेक्ट करना है और अपने को नंबरिंग देनी है, इनमें नंबरिंग देनी है तो इस पर अपने को नंबरिंग एरो पे जाना है और यहाँ पे क्लिक करना है दोस्तों।
ये देखो दोस्तों, ये हो गई अपनी नंबरिंग का काम। नंबरिंग जैसे कि पहले नंबर पे आएगा अपना रवि, सेकंड नंबर पे मोनू और थ्री नंबर पे राम। अब बात करते हैं दोस्तों अगले ऑप्शन की। अब अगला ऑप्शन है दोस्तों अपना मल्टी लेवल लिस्ट। अब मल्टी लेवल लिस्ट का मतलब हो गया दोस्तों, अब जैसे कि अपने को नंबरिंग लिखने हैं, अब पहला है रवि, अब इसके अंदर भी अपने को ऐड करना है, मतलब इस ऑप्शन का इस्तेमाल मल्टी लेवल लिस्ट देने के लिए किया जाता है। जैसे यदि आप किसी टॉपिक के बारे में लिख रहे हैं, ये रवि हो गया, और यदि उस टॉपिक के अंदर भी कोई टॉपिक अवेलेबल है, अब जैसे रवि के अंदर भी कोई दूसरा टॉपिक है अपने पास, दूसरे टॉपिक के अंदर भी कोई दूसरा टॉपिक है, अब इसका इस्तेमाल करने के लिए अपन इसमें मल्टी लेवल लिस्ट का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि रवि हो गया अपना, अब ये तो हो गई पहली, और अपने को सेकंड लेवल, अब ये हो गया सेकंड लेवल, कुछ भी टाइप कर देते हैं दोस्तों सेकंड लेवल। अब अपने को तीसरे तीसरे लेवल की करनी है, तो तीसरे लेवल पे वापस जाना और तीसरे पे क्लिक करना है दोस्तों। ओके, ये कैसे नहीं हुआ, एक सेकंड दोस्तों, चेंज लिस्ट लेवल, ये हो गया अपना ए, और इसके अंदर वापस ये देखो दोस्तों, यहाँ से आप चेंज कर सकते हो, मल्टी लेवल लिस्ट बना सकते हो। अब ये तो हो गई बात अपने मल्टी लेवल लिस्ट की। अब बात करते हैं अगले टॉपिक की, डिक्रेज इंडेक्स। डिक्रेज इंडेक्स की बात। अब इसमें क्या होता है दोस्तों, जैसे कि अपने को ये पैराग्राफ सेलेक्ट करना है और यहाँ पे प्रेस करेंगे, ये पहले यहाँ पे है दोस्तों, तो इंक्रेज की स्थिति में अभी डिक्रेज पे करते हैं। ये देखो दोस्तों, ये पैराग्राफ क्या होगा, राइट साइड के अंदर चला जाएगा और इससे अपने लेफ्ट साइड के अंदर आ जाएगा। तो ये तो हो गया अपने इंक्रेज और डिक्रेज का मतलब, मतलब पर्टिकुलर पर्टिकुलर पैराग्राफ में दिए गए मार्जिन को कम करने के लिए किया जाता है इसका यूज। अब अगला है अपना शॉर्ट। अब शॉर्ट का यूज होता है दोस्तों, जैसे कि शॉर्ट का यूज अपने अपने को करना है तो थोड़ा कुछ टाइप करना पड़ेगा पहले। अब ये हो गया दोस्तों अपने पास तीन टॉपिक, चार हो गए। अब इनको क्या करना है, शॉर्ट।
असेंडिंग और डिसेंडिंग, डिसेंडिंग के अंदर करते हैं दोस्तों, ये देखो एस आर सी ए, और वापस इसके अंदर करते हैं तो असेंडिंग के अंदर मतलब ए से स्टार्टिंग होती है और यहाँ से स्टार्टिंग होती है अपनी डिसेंडिंग के अंदर जेड से, मतलब उल्टी उल्टी ए बी सी डी स्टार्ट हो रही है दोस्तों इसमें। तो क्रम हो रहा है एक तरह से इनका, एक तो उल्टा क्रम हो गया और एक इसमें ए से स्टार्ट हो रहा है। तो अब बात करते हैं दोस्तों इसमें अगले टॉपिक की। अगला आता है अपना सो हाइड। अब यह आता है दोस्तों अपने पैराग्राफ के एंड में अपन इसको लगा सकते हैं। अब वैसे तो इसका कुछ, वैसे दोस्तों ये यूजलेस है, पैराग्राफ में काम में तो आता है लेकिन यूजलेस ही मान लो आप तो इसको। अब बात करते हैं अगले की, अलाइन टेक्स्ट लेफ्ट। अब इसका मतलब हो गया अपने को पैराग्राफ को लेफ्ट में करना हो तो उसको सेलेक्ट करना पहले। अब जैसे कि अपने पास पहले राइट में है, उसको राइट में कर लेते दोस्तों। तो अब इसको वापस सेलेक्ट कर लिया अपन ने, सेलेक्ट कर लिया तो वापस इस पर जाना है और ये हो गया अपना लेफ्ट के अंदर। और इसका मतलब हो गया सेंटर में करना हो तो कंट्रोल प्लस ई, टेक्स्ट को सेंटर में करने के लिए control plus E, control E press करेंगे तो ये टेक्स्ट अपना सेंटर में हो जाएगा। और अब अगला है अपना राइट में करने के लिए कंट्रोल प्लस आर, इसकी शॉर्टकट की होती है, या आप यहाँ से भी प्रेस कर सकते हो इसको, टेक्स्ट अपना राइट में हो जाएगा। अब जस्टिफाई का मतलब हो गया दोस्तों अपने, जस्टिफाई का मतलब एकदम इक्वल में हो जाएगा। अब जैसे कि अपने पास ये देखो, इसको इक्वल में करना है तो जस्टिफाई करना पड़ेगा इसको, ये हो गया बिल्कुल जस्टिफाई अपना। जस्टिफाई की शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस जे। अब बात करते हैं अगले टॉपिक की। अगला है अपना, अगला ऑप्शन है लाइन स्पेसिंग। अब लाइन के बीच में दोस्तों अपने को स्पेस ज़्यादा देना है, जैसे कि अब इन दोनों लाइनों के बीच में स्पेस अपने पास कम लग रहा है तो अपने को करना थोड़ा सा इसमें ज़्यादा स्पेस। तो अपने को सेलेक्ट करेंगे पहले और अपन ने यहाँ पे 2.5 स्पेस ले लिया। तो यह देखो दोस्तों लाइन के बीच में स्पेस ज़्यादा हो गया अपने पास, तो ये हो गया लाइन स्पेस, स्पेसिंग का मतलब। अब बात करते हैं अगला है अपना शेडिंग। शेडिंग का मतलब होता है दोस्तों, शेडिंग जैसे कि अपने को बैकग्राउंड देना, अपने को पीछे वाला कलर देना है। ये देखो दोस्तों बैकग्राउंड कलर, पैराग्राफ कलर बोल सकते हो आप इसको। अब अगला है दोस्तों अपना बॉर्डर। अब बॉर्डर देने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, अपने को जैसे कि इसमें बॉर्डर देना है, अपने को सेलेक्ट करना है और बॉर्डर पे जाना है। अब बॉर्डर में दोस्तों ऑल बॉर्डर अलग अलग प्रकार से आप बॉर्डर दे सकते हो, लेफ्ट में देना है कि राइट में देना है कि या फिर अपने को सेंटर में दे, मतलब ऊपर देना है या नीचे देना है। तो ये तो हो गया बॉर्डर का यूज। अब दोस्तों अपना चौथा है इसमें होम टैब के अंदर स्टाइल। अब अपने को स्टाइल देने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, अब ये देखो इसमें अलग अलग प्रकार से आपके पास स्टाइल है दोस्तों। जहाँ पे कर्सर होगा, जिस पैराग्राफ में आपके पास इस पैराग्राफ में कर्सर है तो अपने को स्टाइल चेंज करनी है तो दोस्तों स्टाइल चेंज कर सकते हैं। अब इसमें स्टाइल सेट है, अलग अलग प्रकार से मॉडर्न हो गया, सिंपल हो गया, अलग अलग प्रकार से आप स्टाइल चेंज कर सकते हो और स्टाइल का कलर भी चेंज कर सकते हो दोस्तों इसमें। और फॉन्ट वगैरह, ये हो गया अपना font, font style, font style भी दे सकते हो दोस्तों इसमें, ये देखो। अब बात करते हैं अपन चौथे पांचवी टॉपिक की दोस्तों। पांचवा टॉपिक है अपना एडिटिंग। होम टैब के अंदर पांचवा टॉपिक है एडिटिंग। अब एडिटिंग के अंदर पहला आता है अपना दोस्तों फाइंड। अब फाइंड का मतलब क्या होता है, अब पहले इसको डिलीट कर देता हूँ दोस्तों मैं, ये हो गया डिलीट। अपना पहले वाला फॉर्मूला लगाना अपने को, equal R N D, shift के साथ नाइन प्रेस करना है और शिफ्ट के साथ जीरो प्रेस करना और एंटर, एंटर प्रेस करना अपने को। अब इसमें क्या करना है कि दोस्तों अपने को फाइंड मतलब कुछ वर्ड ढूंढना है अपने को। वर्ड ढूंढने के लिए अपने को पहले फाइंड पे जाना है। फाइंड पे क्लिक करने के बाद अपने को जैसे कि ये द ढूंढना है इसमें, बस द कहाँ पे है, ये वर्ड ढूंढना अपने को। अब ये देखो दोस्तों, अब अगले पे जाना अपने को, अगला कहाँ पे, फाइंड नेक्स्ट करते जाओ इसमें, तो आपको ये वर्ड मिलता जाएगा दोस्तों, कहाँ कहाँ पे ये वर्ड है अपने। फाइंड का मतलब हो गया एक तरीके से दोस्तों खोजना, किसी वर्ड को खोजने के लिए फाइंड का यूज करोगे। फाइंड की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एफ। अब अगला ऑप्शन है दोस्तों अपना रिप्लेस। अब रिप्लेस का मतलब क्या होता है, रिप्लेस का मतलब होता है दोस्तों जैसे कि कोई वर्ड है अपना, अब गलत टाइप हो गया तो अब कम से कम वो वर्ड सौ वर्ड अपने गलत टाइप हो गए। मान लो मैंने लुक की जगह कर दिया दोस्तों ए, ये ए हो गया अपना। अब दोस्तों मेरे को लुक की जगह वापस अब ऐसे एक दो वर्ड और टाइप कर देते हैं दोस्तों, एल ओ ए के, बीच बीच में टाइप कर देते हैं दोस्तों।
एल ओ ए के। अब इनकी जगह मेरे को वापस लुक करना है दोस्तों, मतलब स्पेलिंग के अंदर मिस्टेक है इनमें, तो वापस इनमें अब एक साथ करना है अपने को, एक इनमें लुक ओ लगाना है अपने को बीच में। तो क्या करना पड़ेगा अपने को, रिप्लेस पे क्लिक करना पड़ेगा। रिप्लेस की शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एच, आप डायरेक्ट भी कर सकते हो कंट्रोल प्लस एच दबा के। तो अपने को रिप्लेस पे क्लिक करना है और यहाँ पे लिखना है पहले अपने को लुक, एल ओ ए के लिखना पहले। अब इसकी जगह क्या करना है अपने को, रिप्लेस क्या कर रहे हो, इसकी जगह एल एल डबल ओ के ये करना है अपने को। अब ये लिखा हुआ है फाइंड नेक्स्ट, तो अपने को रिप्लेस ऑल करना है, कंप्लीट ऑल वर्ड करना है। तो अब देखना दोस्तों रिप्लेस ऑल, ये देखो ये हो गया अपना, और यहाँ पर भी हो गया दोस्तों लुक कम हो गया यहाँ पर भी। तो ये हो गया अपना रिप्लेस का मतलब दोस्तों। अब बात करते हैं अगले अगले ऑप्शन की दोस्तों। अगला ऑप्शन है अपना सेलेक्ट। टेक्स्ट को सेलेक्ट करने के लिए सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों सेलेक्ट ऑल, ये हो गया अपना सेलेक्ट ऑल। तो ये हो गया अपना सेलेक्ट का मतलब दोस्तों, टेक्स्ट को ऑल कंप्लीट सेलेक्ट करने के लिए यूज होता है इसका उपयोग। अब ये तो हो गया दोस्तों अपना होम टैब। अब अगला टॉपिक है अपना इंसर्ट। अब आज के लिए दोस्तों इतना ही काफ़ी है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना दोस्तों।